Holi के मौके पर Indian Railways भी पूरी तरह से तैयार है। देश की जनता को सुविधाएं देने के लिए रेलवे की तरफ से अलग अलग रूट पर ट्रेन्स चलाई गई हैं और ऐसे में कई रूट्स ऐसे हैं जहां पर कुछ पुरानी ट्रेन में नए डिब्बे जोड़कर भी यात्रियों को सुविधा दी जाएगी। इस वक्त हमारे साथ वरिष्ठ जनसंपर्क अधिकारी Kultar Singh हैं, बात करते हैं। सर, होली का मौका है तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि बहुत ज़्यादा आप लोगों पर लोड बढ़ जाता है, यात्रियों की संख्या बढ़ जाती है। सबसे पहले कितनी ट्रेन्स आप लोगों ने इस बार होली Special Trains चलाई हैं और उनके कितने फेरे उनके रहने वाले हैं?
देखिए, हर वर्ष की भांति रेलवेज ने इस बार भी, मैं उत्तर रेलवे की स्पेसिफिकली बात कर रहा हूँ, उत्तर रेलवे ने इस वर्ष भी रेल यात्रियों की सुविधा के लिए अतिरिक्त विशेष रेलगाड़ियों का बंदोबस्त कर लिया है और इस संबंध में नोटिफिकेशंस वगैरह जारी कर दिए गए हैं और अब तक करीब 24 जोड़े विशेष रेलगाड़ियों का बंदोबस्त और अनाउंसमेंट्स किया जा चुका है। और ये 24 जोड़े रेलगाड़ियां जो हैं ये कुल सीज़न के दौरान, यानी कि होली के पहले 3-4 दिन पहले और होली के 3-4 दिन बाद तक इन गाड़ियों के ट्रिप्स चलते रहेंगे। और ये जो टोटल ट्रिप्स हैं वो भी करीब 175 से ज़्यादा होंगे। ये जो आंकड़ा मैं आपको बता रहा हूँ वो आज तक का है और हो सकता है कि अभी होली में कुछ दिन और शेष हैं, कुछ और गाड़ियों की अनाउंसमेंट भी की जा सकती है।
तो टोटल इससे आप लोग कितने यात्रियों को लगभग कवर कर सकते हैं और कितने स्टेशन को कवर कर रहे हैं और स्पेसिफिकली ज़्यादा रूट आपने किधर का लिया है?
देखिए, हमारे ईस्ट बाउंड स्टेट्स हैं जो, जैसे उत्तर प्रदेश है, बिहार है और वेस्ट बंगाल है, और इस तरफ के जो हमारे राज्य हैं उन राज्यों के लिए यहाँ से जाने वालों की संख्या काफ़ी ज़्यादा होती है। उनका फुटफॉल जो है नॉर्मल डे से ज़्यादा होता है। जैसे अगर हम बात करें बिहार की, तो ऐसे कुछ बड़े पॉपुलर डेस्टिनेशन हैं जहाँ पर अमूमन हम गाड़ियाँ अनाउंस करते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे मैं आपको बताता हूँ कि गाड़ी जो है ये मुजफ्फरपुर, जयनगर, बरौनी, जोगबनी, सीतामढ़ी, दरभंगा, पटना और राजगीर, सहरसा इत्यादि ऐसे कुछ शहर हैं जो ऑलमोस्ट पूरा बिहार राज्य है और उसके बियॉन्ड भी ये गाड़ियाँ रेल में सफ़र करने वाले यात्रियों को सुविधाएं देने वाली हैं। और जैसा आपने कहा कि कुल गाड़ियों को अगर हम प्रतिशत की नज़र से देखें तो करीब करीब अब तक अनाउंस की गई गाड़ियों में से 80 से 90% गाड़ियां ऐसी हैं जिनको ईस्ट बाउंड डायरेक्शंस में जो हमारी ट्रेन्स जाती हैं उनमें Special Trains का मतलब बंदोबस्त किया गया है। से 90% गाड़ियां ऐसी हैं जिनको ईस्ट बाउंड डायरेक्शंस में जो हमारी ट्रेन्स जाती हैं उनमें Special Trains का मतलब बंदोबस्त किया गया है।
कुछ ट्रेन्स की बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है अभी तक या नहीं हुई है?
जी हाँ, जिन गाड़ियों का घोषणा की जा चुकी है उनमें से अमूमन सभी प्रमुख गाड़ियों में, ऑलमोस्ट सारी गाड़ियों में हमने व्यवस्था कर दी है, बुकिंग कर सकते हैं। और बुकिंग के लिए रेल यात्रियों के पास बड़ी सारी ऑप्शंस हैं आज की डेट में, जैसा आप जानते हैं। चाहे तो आप उन्हें ऑनलाइन बुक करा सकते हैं, IRCTC के पोर्टल पे जाके करा सकते हैं, बहुत पॉपुलर है वो, बहुत सुविधाजनक भी है। लोग अपने घर के कंफर्ट में, while sitting in the comfort of their drawing rooms, they can book the things, अपनी सीट्स रिजर्व कर सकते हैं और लास्ट मिनट के रश से बच सकते हैं।
अच्छा सर, जम्मू कश्मीर के लिए कुछ स्पेसिफिक ट्रेन ली गई हैं जम्मू के लिए खास तौर से?
देखिए, अभी जो रेलगाड़ियां अनाउंस हुई हैं होली के परिदृश्य में, उसमें दो गाड़ियां ऐसी हैं जो उधमपुर के लिए घोषित हुई हैं। एक गाड़ी जो है आनंद विहार से उधमपुर जाएगी और एक और अन्य गाड़ी है जो दिल्ली नहीं बल्कि सूबेदारगंज से उधमपुर के लिए अनाउंस की गई है। इसके अलावा मैं आपके मतलब इंफॉर्मेशन का एक छोटा सा और इजाफा करना चाहूँगा कि हमारी जो पॉपुलर गाड़ियां हैं, ढेर सारी ऐसी पॉपुलर गाड़ियां हैं जो ईस्ट बाउंड डायरेक्शंस पे जाती हैं, जो रेगुलर ट्रेन्स हैं, शेड्यूल्ड ट्रेन्स हैं, ऑलरेडी रन कर रही हैं, उन गाड़ियों में भी अतिरिक्त डिब्बे लगाकर उनकी जो सिटिंग कैपेसिटी है उसको भी इंक्रीज़ किया जाएगा, यानी कि एक्स्ट्रा सीट्स, एक्स्ट्रा बर्थ्स और जनरेट हो पाएंगी। करीब करीब ऐसी 15 से 20 गाड़ियां जिनमें एक या फिर दो एडिशनल डिब्बे, उसकी जो रूम अवेलेबल रूम को देखते हुए एक या दो डिब्बों की इजाफा किया जाएगा, उससे काफ़ी सारी एक्स्ट्रा सीट्स और बर्थ्स जनरेट होंगी, जिससे जनता को बहुत लाभ होगा।
एक आखिरी सवाल लूंगा सर, जितनी ट्रेन्स आप लोगों ने चलाई हैं, होली स्पेशल ट्रेन्स चलाई हैं और सीटें जनरेट की गई हैं, तो ज़्यादा दबाव बढ़ गया है, ऐसे में भीड़ भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो उसके मद्देनज़र अगर ऐसा ज़्यादा होता है तो क्या और ट्रेन्स भी ऐड की जा सकती हैं आने वाले समय में?
हाँ देखिए, ये हमारा ना पिछले सालों की जो अनुभव है उसके आधार पर जो है अमूमन रेलवे इस तरह का बंदोबस्त रखती है कि वो मॉनिटर करते हैं। मतलब हमारे यहाँ अथॉरिटीज़ हैं जिनका काम है ये मॉनिटर करना कि फुटफॉल कितना है और कितनी और एडिशनल ट्रेन्स की ज़रूरत पड़ सकती है, तो उसका वो गणना कैलकुलेशन करने के बाद जो है वो जो है अनरिजर्व ट्रेनें भी अनाउंस कर सकते हैं। और ऐसी परंपरा पिछले वर्षों में चलती रही है और आवश्यकता अगर पड़ती है उसका जो है मॉनिटर करने के बाद अनुमान लगाकर एडिशनल ट्रेन्स का अनाउंस किया जा सकता है और वो भी अनरिजर्व्ड भी हो सकती हैं और रिजर्व भी हो सकती हैं, दोनों तरह के।
शुक्रिया बातचीत करने के लिए।
पिछले वर्षों में चलती रही है और आवश्यकता अगर पड़ती है उसका जो है मॉनिटर करने के बाद अनुमान लगाकर एडिशनल ट्रेन्स का अनाउंस किया जा सकता है और वो भी अनरिजर्व्ड भी हो सकती हैं और रिजर्व भी हो सकती हैं, दोनों तरह के।
शुक्रिया बातचीत करने के लिए। यानी Indian Railway, भारतीय रेलवे पूरी तरह से तैयार है आप लोगों की सुविधाओं के लिए। होली को देखते हुए कई ट्रेन चलाई गई हैं और कई में एडिशनल डिब्बे जोड़े गए हैं, जिससे कम से कम भारतीय जनता को और यात्रियों को, रेलवे के यात्रियों को सुविधा रहे। सहयोगी साजिद के साथ ताबिश कमाल, दिल्ली।